मैं हूँ नफीसा खान, स्वाकत करती हूँ आपका जीवन कोश में दोस्तों आम तोर पर देखा जाता है कि हम ग्रीन टी बैग का इस्तमाल करने के बाद उसे कोडे में फेग देते हैं लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि ये इस्तमाल किया हुआ ग्रीन टी बैग भी आपके लिए बहुत ज्यादा उपयोगी साबित हो सकता है जी हाँ, आया अज आपको ये बताते हैं कि ग्रीन टी का यूज हुआ बैग किस तरह से आपको फायदे दे सकता है सबसे पहले बात करेंगे आखों की खुपसूरती बढ़ाने की आखों की खुपसूरती बढ़ाने के लिए इस्तिमाल की हुए ग्रीन टी बैग को थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रख दे जब ये टी बैग अच्छी तरह से ठंडा हो जाए तो इसे आखों पर रख ले ग्रीन टी में मौजूद टैनिन आखों के नीचे की सूजन को कम करने की साथ स्किन में कसाब लाता है जिससे आखों की खुपसूरती बढ़ जाती है बात करेंगे मूँ के छालों की अक से देखा जाता है कि लोगों के मूँ में छाले हो जाते हैं जिससे खाना खाने में भी परिशानी होती है ऐसे में आप ग्रीन टी बैग से मूँ के छालों का इलाज कर सकते हैं जी हां, इस्तिमाल किये हुए ठंडे ग्रीन टी बैग को 5-10 मिनट के लिए चालो पर रखें, ऐसा करने से टी बैग में मौजूद तक्व चालो से चुटकारा दिलाने में काम करेंगे. बात करेंगे अब फेस स्क्रब की, ग्रीन टी का स्क्रब चेहरे के लिए एक्सफॉलियेटिंग स्क्रब की तरह काम करता है, इससे चेहरे की स्किन टाइट होती है और रिंकल्स कम होते हैं, इसकी इस्तिमाल से चेहरे का ग्लो बढ़ जाता है, इसका स्क्रब तयार करने के लि इसके इस्तिमाल से चेहरे के black hits ठीक हो जाते हैं। और चेहरा निखर जाता है। बात करेंगे अब face pack की। green tea bag से इस्तिमाल की हुई green tea एक बाउल में निकाल कर इसमें शहद और baking soda को बराबर मात्रा में मिलाकर paste तैयार कर ले। इस पेस्ट को 10-15 मिनट के लिए चेहरे पर लगाए, ग्रीन टी चेहरे को कसाफ देगी और बेकिंग सोडा एक्सफॉलियेटर का काम करता है, जो चेहरे को अंदर से साफ करता है, साथ ही शहद तुचा का ग्लो बढ़ाती है, अगर आपके पास फेस पैक लगाने का वक्त नह तो आप टी Бैक को ठंडा करके उससे फेस की मसाज कर सकते हैं, बात करेंगे अब शायनी बालों की, ग्रीन टी बैग तुचा के लिए जितने उपयोगी हैं, बालों के लिए भी वो उतने ही फायदेमन्द हैं, इसके इस्तमाल के लिए कुछ ग्रीन टी बैक्स को पानी में 15 मिनट के लिए उबाल लें और राद पर पानी में ही रखा छोड़ दें अगले तिन सुबा गिले बालों पर ग्रीन टी बैग वाला पानी डाल कर 10 मिनट के लिए छोड़ दें और फिर बालों को धो लें ये बालों के लिए एक अच्छे कंडीशनर की तरह काम करता है जो बाल कर सकते हैं अंटियोक्सिडेंट से भरपूर ग्रीन टी पिंपल वाले बैक्टीरिया को नश्ट कर सकती है इस्तिमाल किया हुए ग्रीन टी बैग को ठंडा करके फेस पर लगाने से पिंपल की समस्या से आप निजात पा सकते हैं तो अब तो आप समझ गए होंगे कि इस्ति किया हुआ ग्रीन टी बैग आपके लिए कितना उपयोगी है तो आप इस्तिमाल किये हुए ग्रीन टी बैग को ऐसे उपयोग में ला सकते हैं साथ ही तवचा की खुप सूर्टी भी बढ़ा सकते हैं तो कैसे लगी आपको ये खास जानकारी हमें आप कमेंट बॉक्स में ल